नमस्कार, आप देख रहे हैं Mahua Khabar और मैं हाजिर हूं आपके साथ ऋतिक ठाकुर। शुरुआत करेंगे हमारे बुलेटिन Mahua Samachar की। देश को आज से एक नया चीफ जस्टिस मिल गया है। जस्टिस संजीव खन्ना आज भारत के इक्यावनवें चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ले चुके हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने इन्हें शपथ दिलाई है। ये शपथ समारोह सुबह 10 बजे हुआ और जहां पर जस्टिस खन्ना पूर्व सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की जगह ले चुके हैं। पूर्व सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ का कार्यकाल 10 नवंबर को खत्म हुआ है। जस्टिस खन्ना साल 2019 से सुप्रीम कोर्ट के जज की जिम्मेदारी संभाल रहे थे। साथ ही उन्होंने आर्टिकल 370 को निरस्त करने और दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को अंतिम जमानत देने जैसे फैसलों में वो शामिल भी रहे हैं। केरल के वायनाड में उपचुनाव के लिए प्रचार का आज आखिरी दिन था। आखिरी दिन कांग्रेस नेता राहुल गांधी अपनी बहन प्रियंका गांधी के लिए चुनाव प्रचार के लिए सड़क पर उतर गए। इस दौरान राहुल गांधी आई लव वायनाड की टी शर्ट पहन रखी थी और रोड शो में वो शामिल हो गए और उन्होंने लोगों को फ्लाइंग किस भी दी। राहुल गांधी के इस एक्शन ने वायनाड की जनता का दिल जीत लिया है। प्रियंका गांधी पहली बार चुनावी मैदान में उतरी हैं और वायनाड लोकसभा सीट से पर हो रहे उपचुनाव में किस्मत आजमा रही हैं। लोकसभा में विपक्ष के नेता और कांग्रेस सांसद राहुल गांधी सोमवार को केरल के वायनाड पहुंचे, जहां उन्होंने जनता का दिल जीत लिया। सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को दिल्ली सरकार से कहा कि दिल्ली में साल भर पटाखे बैन पर 25 नवंबर से पहले फैसला ले लिया जाए। दिल्ली सरकार के वकील ने कोर्ट के सामने कहा था कि हम पटाखा बैन को पूरे साल लागू करने का फैसला सभी संबंधित विभागों से सलाह के बाद लेंगे। सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस अभय ओक और जस्टिस ऑगस्टीन जॉर्ज मसीह के बीच में दिल्ली पुलिस से कहा गया। दिल्ली पुलिस ने प्रतिबंधों को गंभीरता से लागू नहीं किया। कोर्ट ने कहा कि दिल्ली पुलिस कमिश्नर पटाखों पर बैन लगाने के लिए स्पेशल सेल बनाए। कोर्ट ने दिल्ली सरकार को निर्देश दिया कि वह 25 नवंबर से पहले पटाखों पर स्थायी प्रतिबंध लगाने का फैसला करें। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर के आसपास जबरवान के जंगलों में सेना और आतंकियों के बीच मुठभेड़ हो गई। इस मुठभेड़ में दो ट्रैकर्स जंगल में ही फंस गए। फायरिंग के बीच उन्होंने 100 नंबर डायल करके पुलिस को सूचना दी। इसके बाद सेना ने कुछ देर गोलीबारी रोककर उन्हें बचा लिया। इस घटना के बाद जम्मू कश्मीर पुलिस ने गाइडलाइन जारी करके कहा कि जंगलों और पहाड़ों पर ट्रैकिंग के लिए जाने से पहले स्थानीय पुलिस को सूचना दी। गुरुवार को सीआरपीएफ, जम्मू कश्मीर पुलिस और सेना का संयुक्त मोर्चा ऑपरेशन चल रहा था। इसी दौरान आतंकियों ने उन पर गोलियां चलाई थी, जिसके बाद कई घंटों तक दोनों ओर से गोलीबारी हो रही थी। हालांकि इस पूरे मामले में आतंकी भागने में कामयाब हो गया। खालिस्तानी आतंकी और सिख फॉर जस्टिस के चीफ गुरपतवंत सिंह पन्नू ने फिर जहर उगला है। पन्नू ने एक नया वीडियो जारी कर दिया और अयोध्या में राम मंदिर को बम से उड़ाने की धमकी दी। इसमें हिंदू समुदाय में रोष फैल गया। पन्नू ने कनाडा में भारतीय मूल के हिंदू सांसद चंद्र आर्य को भी धमकी दी। पन्नू ने वीडियो जारी करा और कहा कि 16 और 17 नवंबर को अयोध्या के राम मंदिर में हिंसा होगी। आतंकी पन्नू इससे पहले भी एयरपोर्ट और फ्लाइट्स को उड़ाने की धमकी दे चुका है। आतंकवादी पन्नू ने कहा कि हम हिंदुत्ववादी विचारधारा की जन्मस्थली अयोध्या की नींव हिला देंगे। कनाडाई सांसद चंद्र आर्य हिंदू आतंकवादी का चेहरा है। आप कनाडा के प्रति ईमानदार रहो या फिर कनाडा की धरती छोड़ दो।
हिंदू नेता मनोज नन्हा ने कहा कि आतंकवादी पन्नू पागल हो चुका है, उसके इलाज की जरूरत है। विदेश की धरती पर बैठकर आग उगल रहा है। अगर हिम्मत है तो भारत की धरती पर आकर बात करे। नौजवानों को बहलाकर उनको आतंकवाद में धकेल रहा है। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने सोमवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और असम के सीएम हिमंत बिस्वा शर्मा का नाम लेकर उन पर एक बड़ा जुबानी हमला किया। jharkhand की छतरपुर विधानसभा सीट पर कांग्रेस प्रत्याशी के पक्ष में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री खुद को बैकवर्ड का बेटा बताते हैं, लेकिन वो फॉरवर्ड को सपोर्ट करते हैं, वो बैकवर्ड को कुचलने वालों को सपोर्ट करते हैं। खड़गे ने योगी आदित्यनाथ पर निशाना साधते हुए बताया कि वो साध का ड्रेस पहनते हैं, लेकिन लोगों के बीच आकर बटेंगे तो कटेंगे जैसी बात बोलते हैं। क्या ये साधु का काम है? काफी दिनों से सलमान खान और लॉरेंस बिश्नोई का मुद्दा चल रहा था, जहां सलमान खान को लगातार धमकियां मिल रही थी, जिसके बाद बॉलीवुड एक्टर शाहरुख खान को भी धमकी मिली। हाल ही में एक्टर मिथुन चक्रवर्ती को अब धमकी मिली है। आपको यह भी बता दें कि मिथुन को पाकिस्तान के डॉन शहजाद भट्टी ने धमकी दी है और उनको पंद्रह दिन के अंदर माफी मांगने के लिए कहा गया। यह भी कहा है कि अगर उन्होंने ऐसा नहीं किया तो उनको आगे पछताना पड़ेगा। बताया जा रहा है कि मिथुन को धमकी दुबई से दी गई है। आखिर पूरा मामला है क्या, ये आपको बताते हैं। मिथुन चक्रवर्ती को माफी मांगने के लिए कहा गया है। एक्टर मिथुन चक्रवर्ती ने बीते महीने वेस्ट बंगाल में एक पार्टी कार्यक्रम के दौरान भड़काऊ भाषण दिया था। वहीं उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज भी की गई। मिथुन ने बोला था कि एक नेता ने कहा था कि यहाँ की सत्तर फीसदी आबादी मुसलमान है, हिंदुओं को काटकर भागीरथी में बहा दिया जाएगा। मैं कहता हूं कि हम तुम्हें काट कर नदी में नहीं बहाएंगे, लेकिन तुम्हारी जमीन में जरूर गाड़ देंगे। मणिपुर में सीआरपीएफ की बड़ी कार्रवाई देखने को मिली है। जानकारी के मुताबिक सीआरपीएफ ने जिरीबाम में मुठभेड़ के दौरान ग्यारह उग्रवादियों को मार गिराया है। वहीं इस मुठभेड़ में सीआरपीएफ के एक जवान के भी घायल होने की आशंका है और इस इलाज के लिए अस्पताल तक एयरलिफ्ट किया गया। सीआरपीएफ के सूत्रों के अनुसार उग्रवादियों ने सीआरपीएफ की टीम पर हमला किया, जिसके बाद यह मुठभेड़ हुई। मणिपुर में सुरक्षा बलों की कार्रवाई लगातार जारी है और वहीं इसी से पहले मणिपुर के पहाड़ी और घाटी जिलों में पिछले तीन दिनों के भीतर तलाशी अभियान के दौरान सुरक्षा बलों ने कई हथियार, गोला बारूद और आईईडी जब्त किया है। असम राइफल्स ने सोमवार को एक बयान में कहा कि शनिवार को असम राइफल्स और मणिपुर पुलिस की एक संयुक्त टीम ने चुराचांदपुर जिले के खोनोमफाई गांव से सटे जंगल में एक अभियान के दौरान तीन सौ तीन राइफल, दो नौ एमएम पिस्तौल और छह बारह सिंगल बैरल राइफल, एक बाईस राइफल, गोला बारूद और अन्य युद्ध संबंधी सामान भी जब्त किया था। jharkhand में चुनाव अभियान तेज हो चुका है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने सोमवार को saraikela में जनसभा में झारखंड मुक्ति मोर्चा यानी कि झामुमो पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाली झामुमो सरकार jharkhand में बांग्लादेशी घुसपैठियों को संरक्षण दे रही है। अगर jharkhand में भाजपा की सरकार बनी तो वो घुसपैठियों की पहचान कर उन्हें राज्य से बाहर निकालेगी। साथ ही घुसपैठियों की ओर से हड़पी गई जमीन को वापस लेने के लिए समिति बनाई जाएगी। इसके अलावा आदिवासी महिलाओं से शादी करने पर घुसपैठियों के होने वाले जमीन हस्तांतरण को रोकने के लिए कानून बनाया जाएगा। केंद्रीय मंत्री शाह ने कहा कि jharkhand में आदिवासी आबादी घट रही है, घुसपैठिए हमारी बेटियों से शादी करके जमीन हड़प रहे हैं। दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में कमजोरी के रुख के बीच सोमवार को राष्ट्रीय राजधानी में सोने का भाव साढ़े चार सौ रुपए घटकर उनासी हजार पांच सौ पचास रुपए प्रति दस ग्राम रह गया।
अखिल भारतीय सराफा संघ ने यह जानकारी दी है। शुक्रवार को ये पीली धातु अस्सी हजार रुपए प्रति दस ग्राम पर बंद हुई थी। चांदी भी सोमवार को छह सौ रुपए से टूटकर चौरानवे हजार रुपए प्रति किलोग्राम पर आ चुका है, जबकि पिछली बार ये चौरानवे हजार छह सौ रुपए प्रति किलोग्राम के भाव पर बंद हुआ था। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रही तमाम खबरों के लिए सिर्फ Mahua Khabar पर।